Hello everyone, academic mathematics पे आप सभी लोगों का स्वागत है। इस प्लेलिस्ट में हम लोग पढ़ रहे हैं ICSE board class 9th का चैप्टर 17 Trigonometric Ratio। तो अभी तक हम लोगों ने एक्सरसाइज 17.1 का क्वेश्चन नंबर 5 सॉल्व कर लिया। अभी चलते हैं क्वेश्चन नंबर 6 का ए पार्ट देखते हैं। क्वेश्चन कह रहा है in triangle A B C angle A is equal to 90 degree. एक ट्रायंगल है, राइट एंगल ट्रायंगल, जिसका एंगल ए 90 डिग्री है, ठीक है। If A B is equal to 7 centimetre, उसमें जो ए बी साइड गिवन है वो 7 सेंटीमीटर है, and B C minus A C is equal to 1। और एक चीज़ और गिवन है क्वेश्चन में कि B C minus A C is equal to 1 होगा, ठीक है। Find number 1 sine C and number 2 tan B. हमें इन दोनों साइन सी और टेन बी का वैल्यू बताना है, ठीक है। सबसे पहले अगर हम डायग्राम बना लें, क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि जो एंगल ए है वो 90 डिग्री, दैट मीन्स इसको हम ए लेट कर लेंगे, ये साइड हमारा बी हो जाएगा और ये साइड सी हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन में क्या गिवन है, A B is equal to 7 centimetre, means कि ये साइड 7 सेंटीमीटर गिवन है, ठीक है। और दूसरा चीज़ क्या दिया है कि B C minus A C is equal to 1। तो सबसे पहले गिवन क्या है, given A B is equal to 7 centimetre and B C minus A C is equal to 1, ठीक है। अब एक चीज़ देखो कि यहाँ पे हम बी सी का वैल्यू फाइंड कर लें तो ये हो जाएगा B C is equal to A C plus 1, ठीक है। हमने बी सी का वैल्यू फाइंड कर लिया, मीन कि बी सी की जगह हम क्या रख सकते हैं, ए सी प्लस 1, क्लियर। अब आते हैं right angle triangle in triangle A B C by Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem, clear. Pythagoras theorem क्या होगा, B C square means hypotenuse square is equal to A B square plus A C square, clear. By Pythagoras theorem हमारा क्या होता है, hypotenuse square is equal to base square plus perpendicular square, तो वही तो हमने किया है यहाँ पे। तो बी सी की जगह अब हम क्या रख सकते हैं, ए सी प्लस 1, तो ये हो जाएगा ए सी प्लस 1 का whole square is equal to A B का वैल्यू कितना गिवन है, 7, 7 स्क्वायर देन ए सी स्क्वायर, ठीक है।
ए, अब इसको ए प्लस बी के फॉर्मूले से हम एक्सपेंड कर देंगे तो ये हो जाएगा A C square plus one square plus two into A B, तो ये हो जाएगा two into A C. Clear. B का वैल्यू वन है तो यहाँ पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। ये हो जाएगा forty nine plus A C square. Clear. अब ए सी स्क्वायर से ए सी स्क्वायर हम कैंसिल आउट कर सकते हैं, ये हो जाएगा हमारा one plus two A C is equal to forty nine. यहाँ से ए सी का two A C is equal to forty nine minus one, तो A C is equal to क्या हो जाएगा forty eight by two. Then A C का वैल्यू कितना आ जाएगा twenty four centimetre. Clear. A C का वैल्यू हमें मिल गया है। आगे क्वेश्चन में क्या कह रहा कि हमने देखो यहाँ पे फाइंड कर लिया है जो बी सी है, दैट मीन्स कि ए सी का वैल्यू अब हमारे पास आ गया है ट्वेंटी फोर, सॉरी ए सी, ठीक है, ए सी का वैल्यू ट्वेंटी फोर आ गया है, ठीक। अब हमें बी सी साइड कर फाइंड करना, तो B C is equal to क्या है ए सी प्लस वन, हमने यहाँ पे निकाला है तो फाइंड कर लेते हैं B C is equal to A C plus one, then B C is equal to हो जाएगा ट्वेंटी फोर प्लस वन, तो B C is equal to कितना आ गया ट्वेंटी फाइव। क्लियर। हमारे पास ऑल साइड्स आ गई हैं, ए बी भी आ गया, बी सी भी आ गया और ए सी भी आ गया। अब हम इसकी जगह क्या रख सकते हैं ट्वेंटी फाइव। क्लियर। अब हमें बताना है साइन सी का वैल्यू, फाइंड कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर वन इसका साइन सी। क्लियर। अब साइन सी देखो, दैट मीन्स कि क्वेश्चन में कह रहा है कि इस एंगल का, तो अगर हम बात करें इस तरफ से देखें ये हमारा बेस हो जाएगा, अगर हम एंगल ये ले रहे हैं तो ये बेस हो जाएगा और ये हाइपोटेन्यूज हो जाएगा। क्लियर। तो साइन सी का वैल्यू पूछ रहा है, sine C is equal to क्या होता है perpendicular by hypotenuse, that means seven by twenty five. ठीक है, तो sine C is equal to होता है परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेन्यूज, यहाँ पे रखेंगे तो ये हो जाएगा परपेंडिकुलर हमारा कितना हो जाएगा सेवन। ठीक है, बाई एंगल ये ले रख ले रहे हैं हम तो बेस हमारा ये हो जाएगा, एसी साइड बेस हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो जाएगा हम लोगों का सेवन बाई ट्वेंटी फाइव, ये वैल्यू आ गया इसका। दूसरा क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, सेकेंड पार्ट में टेन बी, पार्ट सेकेंड आ जाते हैं टेन बी। ठीक है, अब टेन का फॉर्मूला क्या होता है, टेन का रेशियो क्या होता है perpendicular by base, perpendicular by base. तो परपेंडिकुलर हमारे पास टेन बी के, अब की बार हमें ये एंगल लेना है, ठीक है भाई टेन बी की बात कर रहा, तो यहाँ पे परपेंडिकुलर हमारा कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर, फोर और बेस कितना हो जाएगा सेवन, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा twenty four by seven. Clear. तो साइन सी का वैल्यू कितना आ गया सेवन बाई ट्वेंटी फाइव और टेन बी का वैल्यू कितना आ गया twenty four by seven. Twenty question number six का ये पार्ट कंप्लीट हो गया। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स का बी पार्ट देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स का B part, in triangle P Q R angle Q is equal to 90 degree. एक ट्रायंगल गिवन है पी क्यू आर जिसका एंगल क्यू जो है वो 90 डिग्री है, ठीक है। If P Q is equal to 40 centimetre, mean side P Q कितना 40 centimetre and P R plus Q R is equal to 50। Last question में क्या दिया था, माइनस में दिया था, आपके बार P Q plus P R, sorry P R plus Q R is equal to 50 centimetre दिया गया, ठीक है। फाइंड नंबर वन साइन पी, हमें साइन पी का वैल्यू बताना है, कॉस पी का वैल्यू बताना है एंड टेन आर का वैल्यू बताना है, ठीक है। सबसे पहले हम डायग्राम बना लेते हैं। ये हमारा राइट एंगल ट्रायंगल। क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि क्यू एंगल जो है वो राइट एंगल, तो क्यू पे हमने राइट एंगल बना दिया। ये हम पी लेट कर लेते हैं और इसको आर लेट कर लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन में गिवन क्या है, P Q is equal to forty centimetre, तो ये हमारा पी क्यू कितना हो जाएगा 40 सेंटीमीटर, ठीक है। और क्वेश्चन में गिवन क्या है, P R plus Q R is equal to 50 centimetre, ठीक है। तो सबसे पहले गिवन नोट कर लेते हैं, P Q is equal to 40 centimetre and P R plus Q R is equal to 50, ठीक है। यहाँ से हम देखो हमारा पी आर हाइपोटेन्यूज है, तो हम यहाँ से पी आर का वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। P R is equal to क्या हो जाएगा, 50 माइनस क्यू आर, ठीक है। ये पी आर का वैल्यू हो गया, सॉरी ब्रैकेट यहाँ लगाते हैं, ठीक है। अब पी आर की जगह हम क्या रख सकते हैं, 50 माइनस क्यू आर, क्लियर। अब आते हैं in triangle P Q R, in triangle P Q R by Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem. Pythagoras theorem क्या कहता है, hypotenuse that means P R square is equal to P Q square plus Q R square, ठीक है। पी आर का वैल्यू हमारे पास है 50 माइनस क्यू आर, तो इसकी जगह हम 50 माइनस क्यू आर वैल्यू रख के होल स्क्वायर कर देते हैं, is equal to P Q का वैल्यू गिवन है 40 सेंटीमीटर, तो 40 square plus Q R square, clear. इसको ए माइनस बी से, सॉरी हाँ ठीक है, ए माइनस बी से क्या करते हैं, एक्सपेंड कर लेते हैं। तो 50 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव मीन्स two thousand five hundred plus ये हो जाएगा Q R square minus two into A B, तो ये क्या हो जाएगा हमारा two into A that means hundred and B Q R, ठीक है।
ये ए माइनस बी से एक्सपेंड हो गया, इज इक्वल टू फोर्टी का square sixteen hundred plus Q R square. Clear. अब Q R square Q R square cancel हो जाएगा, दोनों तरफ सेम नंबर है, ठीक है। यहाँ हम क्या कर सकते हैं, सिक्सटीन हंड्रेड को इस तरफ लेते आ, लेके आते हैं, मतलब लेफ्ट हैंड साइड, और हंड्रेड क्यू आर को राइट हैंड साइड लेके जाते हैं। तो ये हो जाएगा two thousand five hundred minus one thousand six hundred is equal to hundred Q R. Clear. यहाँ माइनस करेंगे तो ये बच जाएगा nine hundred is equal to hundred Q R. Clear. तो यहाँ से हम बात करें अगर तो Q R is equal to हो जाएगा nine hundred by hundred, that means Q R का वैल्यू ये दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, नाइन बचेगा, ठीक है। तो हम कह सकते हैं Q R is equal to nine, ठीक है। हमारे पास क्यू आर का वैल्यू कितना आ गया, नाइन आ गया है, ठीक। अब एक चीज़ देखो कि हमारे पास पी आर का जो वैल्यू दिया वहाँ पे हम क्यू आर का वैल्यू पुट करके फाइंड कर सकते हैं कि पी आर कितना होगा। तो अगर हम बात करें यहाँ पे P R is equal to fifty minus Q R, तो P R is equal to कितना हो जाएगा, fifty minus nine, P R का वैल्यू कितना आ जाएगा, फोर्टी वन। तो पी आर की जगह हम कितना रख सकते हैं, फोर्टी वन, ठीक है। अब हमारे पास सभी डिजिट्स, सभी साइड का वैल्यू आ गया है। सबसे पहले क्वेश्चन पे आते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि साइन पी का वैल्यू बताओ, साइन पी। अब साइन पी का वैल्यू मीन्स ये एंगल हमको लेना है। अब अगर ये एंगल है तो ये हमारा बेस हो जाएगा, ये हाइपोटेन्यूज हो जाएगा, सॉरी हाइपोटेन्यूज नहीं परपेंडिकुलर हो जाएगा, ठीक है। तो साइन पी का रेशियो क्या होता है, मीन्स साइन एंगल का रेशियो क्या होता है, परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेन्यूज। क्लियर। अब यहाँ पे परपेंडिकुलर कितना है, नाइन, और हाइपोटेन्यूज कितना है, फोर्टी वन। तो साइन पी का वैल्यू कितना आ गया, nine by forty one. Clear. Second question पे आते हैं। सेकंड क्वेश्चन पे हमें फाइंड करना कॉस पी, ठीक है। कॉस एंगल पी का रेशियो क्या होता है, बेस बाई हाइपोटेन्यूज। अब बेस का वैल्यू कितना है, फोर्टी, और हाइपोटेन्यूज कितना है, फोर्टी वन। तो कॉस पी का वैल्यू कितना आ गया, फोर्टी बाई फोर्टी वन, ठीक है। थर्ड पार्ट पे आते हैं, पूछ रहा है टेन आर, टेन आर, लेकिन अब की बार देखो एंगल आर लेना है हमें। अब आर लेना है तो आर एंगल के साथ में दो जो एडजेसेंट साइड है उसमें से ये साइड हो जाता है बेस और ये साइड हो जाएगा हाइपोटेन्यूज। दैट मीन्स कि अब की बार परपेंडिकुलर क्या हो जाए, परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा, फोर्टी, ठीक है। तो टेन आर का वैल्यू रेशियो क्या होता है, परपेंडिकुलर बाई बेस। अब परपेंडिकुलर हमारा कितना हो जाएगा 40 और बेस कितना हो जाएगा 9 यहाँ पे, ठीक है। तो टेन आर का वैल्यू आ गया फोर्टी बाई नाइन। इस तरह से क्वेश्चन हम लोगों का 6 का बी पार्ट भी कंप्लीट हो गया। जिसको नोट करना है वो नोट कर सकता है। बाकी इस क्लास में यहीं तक रखते हैं। अगर आप लोगों को कंटेंट अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी जो नेक्स्ट क्वेश्चंस होंगे वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखते हैं। Thank you.